दोस्तों, अगर आप zerodha एप्लीकेशन के थ्रू ऑप्शन में ट्रेड करते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे यहां पे आपने अपना stop loss set करना है और कैसे आपने यहां पे अपना target set करना है। दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे आप देख रहे हैं, जब आप zerodha एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाता है और यहाँ पे आपको कुछ स्टॉक मिल जाते हैं और यहाँ पे ऊपर आपको वॉच लिस्ट के ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप जब भी किसी ऑप्शन में ट्रेड करते हैं, जब भी आप यहाँ पे किसी कॉन्ट्रैक्ट को खरीदते हैं तो दोस्तों zerodha एप्लीकेशन में पहले आपने फ्यूचर एंड ऑप्शन सेगमेंट को एक्टिवेट करना होता है। उसके बाद यहाँ पे जब आपका फ्यूचर एंड सेगमेंट एक्टिवेट हो जाता है तो उसके बाद यहाँ पे आप ऑप्शन में ट्रेड कर सकते हैं। ऑप्शन में ट्रेड आप यहाँ पे दो इंडेक्स में कर सकते हैं, निफ्टी फिफ्टी में और यहाँ पे निफ्टी बैंक में। यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे हैं, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिले हुए हैं, बैंक निफ्टी और यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी। इसी में आप यहाँ पे ऑप्शन ट्रेड कर सकते हैं। इसे तो दोस्तों आप यहाँ पे किसी पर्टिकुलर स्टॉक में भी option trading कर सकते हैं, लेकिन आपको किसी ही स्टॉक में वो ऑप्शन मिलता है option trading का। तो दोस्तों हम यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी के थ्रू देखेंगे, अगर हम किसी भी स्टॉक को बाय करते हैं तो उसमें हम अपना target kaise set कर सकते हैं और stop loss कैसे हम यहाँ पे लगा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपने क्या करना होगा, जब हम यहाँ पे ऑप्शन में ट्रेड करते हैं तो हमें यहाँ पे सर्च करना होता है, लेकिन सर्च करने से पहले हमें यहाँ पे पहले निफ्टी फिफ्टी को देख लेना है, जो भी हमारा यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस है निफ्टी फिफ्टी का क्या चल रहा है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं अठारह हजार छह सौ निन्यानवे कुछ पॉइंट का इसका यहाँ पे अभी स्ट्राइक प्राइस चल रहा है। तो हम यहाँ पे सर्च करेंगे तो दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हैं, जैसे हमने यहाँ पे सर्च किया निफ्टी फिफ्टी अट्ठारह छह, तो आप यहाँ पे देख रहे हैं जो भी यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस है निफ्टी फिफ्टी का वो हमारे सामने आ चुका है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं दो दो स्क्रिप्ट हमारे सामने यहाँ पे आ चुकी है, कॉल और पुट, कॉल और पुट आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं ऑप्शन हमें यहाँ पे मिला हुआ है निफ्टी जून और यहाँ पे अट्ठारह हजार छह सौ पचास। दोस्तों हमें यहाँ पे दो ऑप्शन इसमें मिले हुए, एक यहाँ पे सीई का और एक यहाँ पे पीई का। सीई का मतलब होता है कॉल, कॉल का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा और पीई का मतलब होता है पुट, पुट का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो पुट का मतलब है दोस्तों यहाँ पे अगर मार्केट नीचे जा रहा है, डाउन जा रहा है तो आप यहाँ पे पुट खरीद सकते हैं। अगर मार्केट ऊपर जा रहा है, आपको दिख रहा है कि मार्केट ऊपर जा रहा है, तो आप यहाँ पे कॉल के ऑप्शन पे जा सकते हैं, कॉल ऑप्शन यहाँ पे खरीद सकते हैं। तो पुट का मतलब होता है जब मार्केट नीचे जाते हैं तब हम यहाँ पे सेल और बाई करते हैं, और यहाँ पे कॉल का मतलब होता है जब मार्केट ऊपर जाता है तब हम यहाँ पे सेल और बाई करते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पे अब इस स्टॉक को खरीदते हैं। जैसे हम यहाँ पे अभी इस स्टॉक को बाई करेंगे, यहाँ पे हमने इस स्टॉक को सर्च किया, यहाँ पे निफ्टी जून और यहाँ पे अट्ठारह हजार छह सौ पचास सीई। तो दोस्तों हम यहाँ पे इसको पहले सबसे पहले वॉच लिस्ट में ऐड करेंगे। यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे। जैसे हम प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे ये हमारी वॉच लिस्ट में ऐड हो चुका है। हम यहाँ से पीछे जाएंगे, हम इस पे क्लिक करेंगे। तो जैसे हम यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का ऑप्शन हमारे सामने आएगा। तो हम यहाँ पे बाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हमें इसको बाई करना है। लेकिन दोस्तों जब आप यहाँ पे option trading करते हैं तो आपने यहाँ पे बहुत ही केयरफुली option trading करना है सीखने के बाद ही।
तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं, जब यहाँ पे आप किसी भी ऑप्शंस को, यहाँ पे किसी भी स्क्रिप्ट को सिलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह के ऑप्शन आ जाते हैं और यहाँ पे आपके सामने लोड का ऑप्शन आ जाता है, ये क्वांटिटी होती है। और नीचे आप यहाँ पे देख रहे हैं, जब आप यहाँ पे क्वांटिटी सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आप देख रहे हैं मार्केट प्राइस के ऊपर यहाँ पे आप अपना जो भी क्वांटिटी है ये सिलेक्ट करते हैं। अगर आप यहाँ पे लिमिट के ऑप्शन पे जाते हैं तो हम यहाँ पे लिमिट के ऑप्शन पे जाएंगे तो आप यहाँ पे देख रहे हैं ऑटोमेटिकली यहाँ पे प्राइस का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा और यहाँ पे लिमिट के ऑप्शन पे जाके आप इसमें लिमिट सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे हमें अब इसमें यहाँ पे सेट करनी है stop loss और यहाँ पे target. दोस्तों हमें यहाँ पे दो ऑप्शन मिले हुए। दोस्तों यहाँ पे हमें ये ऑप्शन मिला हुआ है जीटीटी और यहाँ पे आप देख रहे हैं आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, सेट stop loss और यहाँ पे सेट target. हमें यहाँ पे अपना stop loss कैसे सेट करना है और यहाँ पे target कैसे सेट करना है। दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं, अगर दोस्तों आप चाहते हैं कि आप जो भी पैसा इसमें लगा रहे हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप सौ रुपये लगा रहे हैं, सौ रुपये का ऑप्शन यहाँ पे आपने लिया हुआ है और यहाँ पे आपने सौ रुपये डाले हुए हैं। यहाँ पे आप चाहते हैं जब मुझे यहाँ पे एक सौ दस रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा मैं यहाँ पे मार्केट से निकल जाऊंगा। और अगर आप चाहते हैं जब मुझे यहाँ पे लॉस होगा, अगर मुझे यहाँ पे दस रुपये का लॉस होता है, मुझे नब्बे रुपये यहाँ पे बचते हैं, तो मैं यहाँ पे अपना target रखूंगा, यहाँ से निकल जाऊंगा, तो मैं यहाँ से मार्केट से एग्जिट हो जाऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपने क्या करना होगा, जब आप यहाँ पे stop loss लगाते हैं तो मतलब है कि जहाँ पे stop loss लगाने का मतलब है जब आपका जो भी मार्केट है, जो भी आपने यहाँ पे ऑप्शन खरीदा है वो नीचे जा रहा है और आपको वहाँ पे दस रुपए का लॉस हो चुका है, तो आपने यहाँ पे सेट कर लेना है जब आप लॉस में जा रहे हैं stop loss. और target का मतलब ये है कि दोस्तों अगर आप यहाँ पे प्रॉफिट में जा रहे हैं तो आपने क्या करना है, आपका एम, तो आपने क्या करना है, यहाँ पे आपने सोचा है जैसे मुझे यहाँ पे दस रुपए का प्रॉफिट होता है तो मैं मार्केट से यहाँ से निकल लूंगा। तो इस तरह से यहाँ पे आपने सेट करना है। यहाँ पे अब आपने क्या करना होगा, सेट stop loss, इस ऑप्शन पे हम अगर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हम इसको ऑन करेंगे। तो जैसे हम इसको यहाँ पे ऑन करते हैं तो आप यहाँ पे देख रहे टेन परसेंट हमारा आ चुका है। तो आप चाहे तो यहाँ पे इसको ज़्यादा भी कर सकते हैं या इससे कम भी कर सकते हैं। आप चाहते हैं मैं यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट तक का लॉस लेना चाहता हूँ तो आप यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट का लॉस ले सकते हैं। तो यहाँ पे आप ट्वेंटी डालेंगे और जितना भी आपने यहाँ पे कैपिटल लगाया है उसका ट्वेंटी परसेंट अगर आपका यहाँ पे target जाता है तो इसका ट्वेंटी परसेंट मार्केट गिर जाती है तो आपका जो भी यह stop loss हिट हो जाएगा और जो भी आपका यहाँ पे शेयर है, जो भी आपने यहाँ पे ऑप्शन खरीदे हुए हैं, जो भी आपने यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट खरीदा हुआ है दोस्तों, वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा और आप 20% यहाँ पे लॉस में जा सकते हैं उस टाइम पे। इससे ज्यादा आप यहाँ पे लॉस में नहीं जाएंगे। अगर आप अपना यहाँ पे stop loss सेट नहीं करते हैं दोस्तों, जितना भी मार्केट नीचे जाएगा 20% या 50% तो उतना ही आपका लॉस होगा। लेकिन दोस्तों आप यहाँ पे इस तरह से अपना जो भी target है उसको सेट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आप stop loss को सेट करिए, अपना जो भी stop loss होगा वो अपना यहाँ पे बनाइए कि कितना परसेंट आप यहाँ पे लॉस ले सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं आपका सेट target, यहाँ पे आप अगर क्लिक करते हैं इस ऑप्शन पे, यहाँ पे आप देख रहे हैं इस पे अगर आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे ये ये ऑन हो जाता है और यहाँ पे आप देख रहे हैं, अगर आप चाहते हैं कि मेरा जब भी 10 परसेंट का यहाँ पे प्रॉफिट होगा तो मैं मार्केट से निकल जाऊंगा, तो आपने यहाँ पे 10 परसेंट सेलेक्ट करके यहाँ पे सेट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों जब इसको आप सेट कर लेंगे तो यहाँ पे जब भी मार्केट ऊपर जाएगी और आपको यहाँ पे 10 परसेंट का प्रॉफिट होगा तो उसी टाइम पे दोस्तों यहाँ पे जो भी target होगा आपका हिट हो जाएगा और जो भी आपका यहाँ पे जो भी आपने यहाँ पे और जो भी आपने यहाँ पे ऑप्शंस खरीदे हुए हैं वो आपके ऑटोमेटिकली सेल हो जाएंगे। तो दोस्तों इसका आपको ये फायदा होता है stop loss लगाने का और यहाँ पे target set करने का। target सेट आप यहाँ पे इस तरह से कर सकते हैं और stop loss भी यहाँ पे आप सेट इस तरह से कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप चाहते हैं कि 10 परसेंट नहीं, आप यहाँ पे जब 20 परसेंट या 30 परसेंट का आपको प्रॉफिट होगा उस टाइम पे आप यहाँ पे अपना target लगाते हैं तो आप यहाँ पे 30 डालेंगे तो आपका जो भी target है वो यहाँ पे 30 परसेंट पे आके ऑटोमेटिकली यहाँ पे सेल हो जाएगा। जब भी आपका target हिट होगा उसी टाइम पे यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपके जो भी ऑप्शंस है वो सेल हो जाएंगे। तो यहाँ पे इस तरह से आप अपना stop loss और यहाँ पे target को सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपने क्या करना है, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिला हुआ है, आप यहाँ पे देख रहे हैं स्वाइप टू बाई, तो इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। सो I hope दोस्तों आप समझ गए होंगे zerodha एप्लीकेशन में जब आप यहाँ पे option trading करते हैं और अगर आप यहाँ पे stop loss लगाना चाहते हैं तो इस तरह से यहाँ पे आप stop loss लगा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट्स करना, चैनल पर नए है तो यार सब्सक्राइब कर लेना, जिससे हमारे आने वाले और भी वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहेंगे। तो इस वीडियो में इतने, मिलते हैं वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।